Hello friends, how to import gold in India. Yes, India के अंदर बहुत सारे लोग जो है गोल्ड को import करना चाहते हैं, तो import का क्या-क्या प्रोसीजर है, गवर्नमेंट के क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, एज ए पैसेंजर आप कैसे गोल्ड को ला सकते हो, ये यहाँ पे पूरा मैं आपको वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे गोल्ड को लेके बहुत सारे मिसकंसेप्शन है कि यहाँ पे ऐसे गोल्ड ला सकते हैं, पहन के गोल्ड ला सकते हैं, ऐसे गोल्ड ला सकते हैं। बहुत सारे मिसकंसेप्शन यहाँ पे है। यहाँ पे हम बात करें तो इंडिया के अंदर जो गोल्ड आता है मोस्टली दो तरीके से आता है, एक Jewellery के फॉर्म में आता है और दूसरा जो है गोल्ड बार एंड कॉइन के फॉर्म में आता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि Jewellery के फॉर्म में आप गोल्ड कैसे ला सकते हो और उसके ऊपर import ड्यूटी कितना आपको भरना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बता दूं कि लोगों को इतना पता नहीं है और कोई भी ट्रैवलर दुबई जाता है या विदेश में जाता है तो ऐसा कंसिडर करता है कि एक तोला दो तोला मतलब 20 ग्राम 40 ग्राम हम जो है गोल्ड ला सकते हैं, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो लोग टूरिस्ट के तौर पे विदेश गए हैं, बिजनेस के टूर पे 5 डेज 7 डेज या 30 डेज के लिए विदेश में गए, वो लोगों को जनरली गोल्ड लाना अलाउ नहीं है। मतलब ड्यूटी फ्री गोल्ड जो है उसे अलाउ नहीं है, ना तो 10 ग्राम ना तो 20 ग्राम एज पर रूल के हिसाब से। तो अब यहाँ पे जो है ड्यूटी फ्री गोल्ड कौन ला सकता है और कितना ला सकता है, तो कोई भी Indian person, Indian passport holder जो है 1 ईयर से भी ज्यादा विदेश के अंदर रहता है तो वो बंदा जो है 20 ग्राम गोल्ड जो है इक्विवेलेंट टू 50,000 रुपीज का ड्यूटी फ्री इंडिया के अंदर ला सकता है। एंड कोई लेडीज है जो 1 ईयर से ज्यादा विदेश में रहते हैं और वापस आते हैं तो वो जो है 40 gram equivalent to 1 lakh rupees of INR का गोल्ड जो है ड्यूटी फ्री ला सकते हैं। उसके ज़्यादा का गोल्ड उसके पास रहा तो उसको भी import ड्यूटी भरना पड़ेगा। मतलब यहाँ पे कोई भी पर्सन, लेडीज या जेंट्स, एक साल से ज़्यादा विदेश में रहते हैं, उसके बाद वो इंडिया आते हैं तो वो जो है 50,000 और 1 लाख का गोल्ड ड्यूटी फ्री ला सकते हैं। तो यहाँ पे लोग ऐसा समझ रहे हैं कि कोई भी पर्सन घूमने गया है, कोई बिजनेस डेलीगेशन में गया है, विदेश गया है तो वो भी इतना गोल्ड ड्यूटी फ्री ला सकता है। तो यहाँ पे जो है टूरिस्ट के तौर पे या विजिट के तौर पे जो है लोग विदेश जाते हैं उसको आम तौर पे ड्यूटी फ्री गोल्ड अलाउ नहीं है। तो यहाँ पे कोई भी पर्सन 1 वीक के लिए दुबई जाता है, वहां से 20 ग्राम का या 40 ग्राम का गोल्ड का चेन लेके आता है तो उससे कितना import ड्यूटी भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है कोई भी विजिट में जाता है और गोल्ड लाता है तो अराउंड जो है 38.5% ड्यूटी भरना पड़ता है। तो यहाँ पे आप बिल्कुल मिसकंसेप्शन में मत रहिएगा कि मैं जो है विदेश जाऊंगा और ऐसे गोल्ड लेके आ जाऊंगा। यहाँ पे ऐसे गोल्ड import करना अलाउ नहीं है। तो कोई भी ट्रैवलर है उसके लिए गोल्ड import करना अलाउ नहीं है, वो लोग लाते हैं तो उसको ड्यूटी भरना पड़ेगा अराउंड 38.6%। और कोई बंदा विदेश में रहता है, वन ईयर से ज्यादा वहां रहता है और गोल्ड लाता है और लिमिट से ज्यादा लाता है तो उसके पर भी जो है उसको import ड्यूटी भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है ड्यूटी फ्री गोल्ड अलाउ नहीं है, import ड्यूटी भरना पड़ेगा। और यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ उसमें गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन में चेंजेस आ सकते हैं, बट यहाँ पे जो है मैं आपको जनरल इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। तो ये हो गया पैसेंजर एंड ट्रैवलर का हो गया। अब यहाँ पे किसी को कॉमर्शियली गोल्ड लाना है, Gold Bar लाना है, import करना है, तो वो कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, गोल्ड जो है वो कमोडिटी है और उसको हमारी गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। तो जिसको भी कॉमर्शियल गोल्ड import करना है उसको आरबीआई एंड डीजीएफटी से परमिशन लेना पड़ता है। बट जनरली जो है आम आदमी को गवर्नमेंट आरबीआई मतलब परमिशन नहीं देती है। तो इंडिया के अंदर कोई भी आम पर्सन, कोई भी ज्वेलर गोल्ड import करना चाहता है तो डायरेक्टली जो है वो import नहीं कर सकता। आरबीआई ने जो एजेंसी को अलाउ किया है उसके थ्रू ही जो है उसे import करना पड़ेगा। मतलब आम आदमी जो है कॉमर्शियल गोल्ड इंडिया में import नहीं कर सकता। तो यहाँ पे जो है कॉमर्शियल गोल्ड आप import नहीं कर सकते हो, फिर भी आपको गोल्ड चाहिए तो कैसे आपको करना रहेगा। तो कॉमन पर्सन को जो है इंडिया के अंदर गोल्ड import करना है तो आरबीआई से एंड डीजीएफटी से परमिशन लेना पड़ेगा। बट जनरली जो है आरबीआई और डीजीएफटी परमिशन देता नहीं है। तो आपको गोल्ड लाना है तो आप कैसे ला सकते हो। जो आरबीआई ने जिसको अलाउ किया है, जैसे कि एमएमटीसी हो गया, एसटीसी हो गया, जिसको आरबीआई ने अलाउ किया है वो एजेंसी के थ्रू जो है आप गोल्ड ला सकते हो। तो यहाँ पे जो है इंडिया के अंदर कौन सी ऑथोराइज एजेंसी है जो गोल्ड import कर सकती है, उसका नाम आपको मैं यहाँ पे बताता हूं, जिसका कांटेक्ट करके उसके थ्रू जो है आप गोल्ड import कर सकते हो। ये जो सारी एजेंसीज है वो कमीशन लेके आपको जो है गोल्ड import करके देगी। तो first metal and minerals trading corporation limited, second handicraft and handloom export corporation, third state trading corporation, fourth project and equipment corporation of India limited, fifth STCL limited, six MSTS limited, seven diamond India limited, eight gems and jewellery export promotion council, nine star trading house, ten any other agency authorised by the RBI. तो ये जो सारी एजेंसीज है उसके थ्रू जो है आप इंडिया के अंदर गोल्ड import कर सकते हो। अब इंडिया के अंदर आप गोल्ड import करना चाहते हो तो import ड्यूटी कितना है? तो अभी जो है बेसिक import ड्यूटी है वो है 12.5% आपको बेसिक import ड्यूटी लगेगा, और गवर्नमेंट के सेस वगैरह जो है वो अराउंड 2.5% है, एंड प्लस आपको जो है import के ऊपर जीएसटी भी लगेगा। तो जनरली गोल्ड के अंदर जो है जीएसटी है थ्री परसेंट। तो आप import करते हो गोल्ड को तो आपको twelve point five percent basic duty plus two point five percent आपको सेस भरना पड़ेगा एंड प्लस आपको जो है थ्री परसेंट जो है जीएसटी भरना पड़ेगा। तो गोल्ड import पे आपको इतना टैक्स लगेगा। तो यहाँ पे मेरी आपको एडवाइस है, जो भी लोग ट्रैवल करते हैं और गोल्ड लाते हैं, प्लीज ऐसा बिल्कुल मत करना। कस्टम में जो है बहुत टाइट चेकिंग होता है, आप पकड़े गए तो आपको जेल भी हो सकती है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको गोल्ड jewellery चाहिए तो इंडिया में अच्छी jewellery बनती है, आप परचेज कर सकते हो। विदेश में जो बिक रही है jewellery वो भी इंडिया से बन के गई हुई है। तो दो पाँच हजार के फायदे के लिए आप ऐसा मत करो कि विदेश से गोल्ड या गोल्ड jewellery लाना है, ऐसा नहीं करना है। गोल्ड jewellery इंडिया से परचेज करो। और जो भी प्रोफेशनल लोग हैं जिसको बिजनेस करना, जो ज्वेलर है, आप भी ऐसा मत करो कि किसी से गोल्ड मंगवा लिया, ऐसा नहीं करना है। पकड़े गए तो बहुत सारे जुर्माने और जेल भी हो सकती है। तो आपको क्या करना है, जो भी गवर्नमेंट की एजेंसीज है उससे गोल्ड परचेज करना है, उसका jewellery बनाना है और आपको लोकल में बेचना है और आपको Export करना है। तो यहाँ पे आपको जो है जेन्युइन काम करना है। तो गोल्ड जो है वो एक प्रीशियस मेटल है, इसका बहुत ही अच्छा इंडिया के अंदर डिमांड है, पर इसका जो बिजनेस है पूरा जेन्युइन करिएगा। तो यहाँ पे मेरा जो नॉलेज था उसके हिसाब से मैंने वीडियो में बताया है। Thank you, thank you for watching this video. Export import के Latest अपडेट के लिए हमारा Telegram Channel ज्वाइन कीजिए और मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एंड export import के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे आपको जैसे नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Let's GoGlobal together. Thank you. जय हिंद।